दोस्तो आज के इस वीडियो में आपका काफी सारे डॉट को किलियर करने वाला हूँ इस वीडियो को देखने के बाद किसी भी एश्ट्रेगर को आप फूल मैक्स कर सकते हैं सारा कुछ इसी वीडियो में बताने वाला हूँ इसलिए वीडियो को बिना स्किप्ट के पुड़ा देखिए दोस्तो कुछ दिन पहले ही केरमपुल का सबसे बेस्ट और सबसे पावरफुल एस्ट्रेगर गेम में एड हुआ है जिसका नाम है दिया लेजेंडरी तो दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि दिया लेजेंडरी एस्ट्रेगर को अनलोक कैसे करें इसको फुल मैक्स करने में क्या क्या लगेगा और कैसे होगा और इसको फुल मैक्स करने में कोईन कितना खर्चोगा अगर इसको अनली अनलोक करते हैं तो इसका परफु कैसा रहता है को ट्रेट करने वाला है तो चलिए दोस्तों किसी भी एश्ट्रेगर को फुल मैक्स करने के लिए त्री एस्टेप किया जाता है को नहीं उसके बाद सेके अश्ट्रेगर का पीसे करना पर ता है ठर्ड एक्टेप में उसको कोईन देकर अपडेट करना होता है तो दोस्तों सबसे पहले में दिया लेजंदी एस्ट्रेगर को परचेश कर लूगा जिसका प्राइज 179 है तो दोस्तों दिया लेजंदी एस्ट्रेगर मेरे एड़ी में अनलोक हो चुका है अब इसको full max करने के लिए और इसको powerful बनाने के लिए इसका pieces बै करना होगा 1 pieces का price 108 है और इसको 6 time बै करना होगा तो दोस्तो सबसे पहले मैं इसका 6 time pieces purchase करता हूँ और उसके बाद आगे का process बताता हूँ तो दोस्तो मैं 6 time इसका pieces बै कर चुका हूँ अब ये S-Tragger full max होने के लिए बिल्कुल ready हो चुका है और इस S-Tragger को max करने के लिए मेरी ID में already लगवक धाई करोर कोईन परा हुआ है जो आप लोग देख सकते हैं और दोस्तो अगर आप कोईन बै करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा WhatsApp नमर दिख रहा है आप उस पर message कर सकते हैं 100% trust के साथ आपका काम हो जाएगा दोस्तो S-Tragger को max करने से पहले मैं इसका normally gameplay करके दिखा देता हूँ और दोस्तो ये dot clear करना काफी जरूरी है क्योंकि काफी सारे ऐसे लोग हैं जिससे full max करना possible नहीं है तो काफी सारे लोग इससे only unlock करना चाहते हैं उसके लिए मैं एक gameplay करके उसे दिखा देता हूँ कि अगर आप इसको only unlock करेंगे तो इसका performance कैसा रहता है तो दोस्तो आप लोग देख सकते हैं कि दिया legendary S-Tragger को only 179 से back करेंगे तभी ये काफी powerful रहेगा तो चलिए दोस्तो अब इसको full max करते हैं और full max होने के बाद gameplay करते हैं और फिर देखते हैं इसका performance कैसा रहता है तो दोस्तो सबसे पहला update 26,000,000 का है जो मैंने कर दिया है उसके बाद दूसरा update 33,000,000 का है और दोस्तों तीसर अपडेट भी 33,00,00 का ही है जो मैंने कर दिया है और दोस्तों सबसे बरा और लास्ट अपडेट है 52,00,00 का इसके बाद ये S-Tragger Full Max हो जाएगा और दोस्तों दिया लेजन्दी S-Tragger को Full Max करने में लगभग 15,00 क्रोर कोई लगता है जो मैंने live आप लोगों को दिखा दिया है और दोस्तो इसका time में एक point खाली है इससे force कम नहीं होगा mini clip के server में साइध कुछ glitch चल रहा होगा इसलिए इसमें एक point कम सो हो रहा है माकी इसका जो भी aim time force है वो आपको full मिल जाएगा और हो सकता है जब कभी server ठीक हो जाए तो ये अपने app full हो जाएगा तो दोस्तो दिया legendary trigger full हो चुका है अब इससे एक break to finish gameplay तो बनता है तो दोस्तो मैं match connect कर लिया हूँ लेकिन turn opponent का आगया है लेकिन वो finish ने कर पाए हैं उसका miss हो गया है लेकिन दोस्तो opponent दिया legendary trigger को साइद देखते ही match live कर दिये हैं तो दोस्तो फिर से match connect करते हैं और देखते हैं दिया legendary trigger का gameplay तो दोस्तो match connect हो गया है और turn इस पर हमें मिल गया है और अब देखिए दिया legendary trigger को full max करने के बाद इसका performance कैसा रहता है तो दोस्तो आप लोग live proof देख सकते हैं इसका gameplay कैसा दिख रहा है और इसका aim time और force काफी अच्छा हो गया है अगर आप only 179 से बाइभी करेंगे फिर भी इसका aim time और force काफी अच्छा ही रहता है तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को complete details के साथ बता दिया हूँ कि आप दिया legendary astragor को कैसे max कर सकते हैं इसमें कितना coin लगता है और इसका क्या process है फिर भी अगर आपका कोई dot हो तो screen पर मेरा whatsapp number देख रहा है आप उस वर message कर सकते हैं मैं आपके dot को clear कर दूँगा तो दोस्तों वीडियो बनाने में काफी मेहनत लगा है इसलिए आपसे request है कि वीडियो को like कर दिजिए and channel पर नए आई हैं तो subscribe कर लेजिए यहां तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्याई